बच्चों, आइए अब हम देखते हैं कि कंपनी संगठन के गुण क्या हैं, है ना? तो आइए अब हम इसे स्क्रीन पर देखते हैं। पहला जो इसका बिंदु दिखा रहा है या आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है अत्यधिक वित्तीय साधन। अब जैसे कि मैंने आपको इस अध्याय के या यूनिट के शुरुआत में ही बताया था कि कंपनी है उसकी स्थापना कब की जाती है, जब व्यवसाय बढ़ता है और उसमें अत्यधिक मात्रा में पूंजी की आवश्यकता पड़ती है। तो उस समय मैंने आपको ये भी बताया था कि जब कंपनी का निर्माण होता है तब वहाँ पे क्या है, जो है उस कंपनी के स्वामी के अलावा उसके अलग-अलग अंशधारी होते हैं जो कि उस कंपनी में अपनी पूंजी को लगाते हैं, हम्म? अपने हिसाब से उस कंपनी के अंश को खरीदते हैं। तो इससे क्या स्पष्ट होता है कि एक जो कंपनी है उसमें अत्यधिक वित्तीय साधन पाए जाते हैं, है ना। और इसमें क्या होता है, जो कंपनी होती है वो ऋण पत्रों के माध्यम से, डिबेंचर्स के माध्यम से वो क्या कर सकती है, जनता से भी ऋण ले सकती है या जो है वित्त उपलब्ध करा सकती है कंपनी को स्वयं। और साथ ही साथ ये क्या कर सकती है, जनता से भी समय आने पर वित्त ले सकती है अपने अंशों को बेचकर, है ना। तो इस तरीके से हम यह कह सकते हैं कि एक कंपनी जो है उसके पास जो है एक अत्यधिक जो वित्त की मात्रा होती है या जो वित्त के साधन होते हैं वो अत्यधिक मात्रा में उपलब्ध होते हैं, जो कि इसका पहला गुण था। जो दूसरा गुण है वो कहता है कि स्थायी अस्तित्व। जैसे कि बच्चों मैंने आपको बताया कि जो कंपनी है वो कभी भी समाप्त नहीं होती इन केसों में कि इस स्थितियों में कि यदि उसके जो मेंबर्स हैं वो उनकी मृत्यु हो जाए या वो दिवालिया हो जाए या अपने अंशों को वो बेचकर या उनको हस्तांतरित करके उन कंपनियों को छोड़ के चला जाए, वहाँ पर उस स्थिति में कंपनी कभी भी समाप्त नहीं होती। कंपनी क्या होती है, रोल ऑन होती रहती है, अंशधारी चेंज होते रहेंगे, मेंबर्स चेंज होते रहेंगे, लेकिन कंपनी जो है अपने आप मूव ऑन करती जाएगी, आगे बढ़ते चली जाएगी। तो कंपनी का जो अस्तित्व होता है वो स्थायी अस्तित्व होता है और यह जो कंपनी है वो विधान द्वारा अधिनियम के अंतर्गत जो है उसका निर्माण किया जाता है और उसका समापन भी विधान द्वारा अधिनियम के अंतर्गत ही किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सीमित दायित्व, जो इसका तीसरा गुण है। सीमित दायित्व को देखें तो जैसे कि हमने जाना कि एक कंपनी में जितने अंशधारी होते हैं, प्रत्येक अंशधारी कंपनी के होने वाले हानि के लिए जितने अंश उन्होंने लिए हैं उतने तक ही जिम्मेदार होता है।
उस अंशधारी की निजी संपत्ति पर उन हानियों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, है ना। तो जितने भी अंशधारी उस कंपनी में इन्वॉल्व हैं, यदि कंपनी को हानि होती है तो उस स्थिति में क्या होता है कि वह अपने लिए गए अंशों तक ही सीमित रहते हैं। तो अगर उन्होंने लिमिटेड, उनकी जो लाइबिलिटीज़ हैं लिमिटेड हैं, उनकी हानियाँ लिमिटेड हैं, तो दायित्व भी क्या हो जाएंगे, हानियों के, के ऋण के केस में उनके दायित्व भी सीमित हो जाएंगे। आइए एक स्टेटमेंट देखते हैं जो डॉक्टर वेडमैन ने दिए हैं। उनके अनुसार व्यावसायिक ऋणों के प्रति दायित्व को सीमित करने का विशेष अधिकार कंपनी के प्रारूप का एक मुख्य लाभ होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जितने भी अंशधारी होते हैं वो कंपनी के ऋणों के लिए उस कंपनी ने से जितने अंश उन्होंने लिए हैं या उस कंपनी के जितने अंशों के प्रति वो जिम्मेदार होंगे उतने के लिए ही उनको हानि का वहन करना पड़ेगा। अब ये जो हानि होती है वो उनकी निजी संपत्तियों पर उनका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। आगे बढ़ते हैं अगले गुण की ओर। अगला गुण कहता है कि अंशों का हस्तांतरण। अंशों का हस्तांतरण बहुत ही इजी होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, कंपनी में जो होता है वो अंशों का क्रय विक्रय करना, उसको हस्तांतरित करना आसान रूप से कर लिया जाता है। अगर हम इसको देखें तो व्यक्ति या जो अंशधारी हैं वो अपने आप को इसमें बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल मानते हैं। साथ ही साथ वह मानते हैं कि किसी भी कंपनी के अंशधारी होने से उनको ये सुविधाएं प्राप्त होती हैं, तो वो क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अपने अंशों का विनियोग करते हैं या कंपनी के अंशों में अपनी पूंजी को विनियोग करते हैं। अगर हम अंशों के हस्तांतरण से होने वाले लाभों को देखें तो वो दो प्रकार के होते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अंशों के हस्तांतरण से होने वाले लाभ में पहला लाभ होता है कि कंपनी को पूंजी नहीं लौटानी पड़ती, पहला लाभ दिख रहा है। तो इस केस में क्या होगा कि जो कंपनी के अंश हैं या शेयर्स हैं, अगर एक व्यक्ति या एक अंशधारी अपने शेयर्स को दूसरे शेयर होल्डर्स को बेच देता है उसी कंपनी के, तो कंपनी को कोई भी फंड उस शेयर होल्डर को नहीं देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो जो भी फंड जनरेट करेगा वो अपने अंशों को बेचकर दूसरे शेयर होल्डर से ले लेगा। मतलब इजीली हम कह सकते हैं कोई भी शेयर होल्डर या अंशधारी अपने द्वारा विनियोग की गई पूंजी को वापस प्राप्त कर सकते हैं। हो सकते हैं उसमें उनको ब्याज भी मिला हो या लाभ भी प्राप्त हुआ हो। और दूसरी जो हम स्क्रीन पर लाभ देख रहे हैं उसका वह लाभ यह है कि अंशों को बेचकर नगद रुपया प्राप्त किया जा सकता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो अंशधारी हैं वो अपने जो अंश हैं या शेयर्स हैं उनको बेचकर कैश को क्या कर सकते हैं, रिफंड करा सकते हैं या कैश ले सकते हैं। अब हमने चौथा गुण भी जान लिया है। आइए आगे अगले गुण को देखते हैं कि कंपनी संगठन का अगला गुण क्या है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, कंपनी संगठन का अगला गुण कहता है कुशल प्रबंधन तथा संचालन। अब क्या होता है, जो कंपनी का स्वामी होता है, जैसे कि अभी तक हमने जाना है, कंपनी का स्वामी और साथ ही साथ उनके अंशधारी क्या होते हैं, इस प्रबंधन या संचालन का कार्य नहीं करते। वो क्या करते हैं, कुछ मेंबर्स को निर्वाचित करते हैं या उनका चुनाव करते हैं, है ना, और उनका एक संचालन मंडल का निर्माण करते हैं और वो संचालन मंडल ही क्या करता है, पूरे प्रबंध को देखता है। अब बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं कि कंपनी में अलग-अलग विभाग होते हैं, ठीक है, अलग-अलग विभाग, अब वो विभाग कौन-कौन से हो सकते हैं, देखिए मार्केटिंग भी हो सकता है, परचेज डिपार्टमेंट भी होता है, सेल्स डिपार्टमेंट भी होता है, उसके बाद पर्सनल डिपार्टमेंट भी होता है। तो ऐसे कई डिपार्टमेंट्स होते हैं। अब इन सभी डिपार्टमेंट में मैनेजमेंट को अच्छे से चलाना ही इन संचालन मंडल का काम होता है। तो ये जो संचालन मंडल होते हैं वो स्वामी तथा अंशधारियों के द्वारा निर्वाचित सदस्य होते हैं और ये जो होते हैं एक प्रॉपर पेमेंट के पर बेस्ड होते हैं, मतलब इनको इनके कार्य के लिए क्या दिया जाता है, सैलरी या वेतन प्रदत्त की जाती है या दी जाती है। तो इस तरीके से हमने कुशल प्रबंध तथा संचालन को समझा। अब चूंकि ये निर्वाचित किए जाते हैं तो ये जो है अपनी प्रॉपर क्वालिफिकेशन के हिसाब से ही इनका निर्वाचन होगा या इनके एक्सपीरियंस को देखते हुए कि इस प्रबंधन के क्षेत्र में उत-, उनका कितने साल का एक्सपीरियंस है, उन सभी चीज़ों को नज़र रखते हुए ही उनका क्या होगा, संचालन मंडल में उनका निर्वाचन होगा, उनका चुनाव होगा। तो इससे निश्चित होता है कि जब व्यक्ति इतना कुशल है, इतना उसको एक्सपीरियंस है, वो इतना क्वालिफाइड है, तो इस केस में यह माना जाता है कि उस कंपनी का जो प्रबंधन है और संचालन है वो सही तरीके से चलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगले गुण को देखते हैं। अगला गुण कहता है कि वृहद पैमाने के उत्पादन से लाभ। अब बच्चों देखिए, जो कंपनी होती है वो एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की हम बात करें तो वो एक बहुत बड़ी मात्रा में क्या करती है, उत्पादन करती है।
अगर हम एक इकोनॉमिक्स का छोटा सा कॉन्सेप्ट जाने कि जब बहुत बड़े मात्रा में उत्पादन होता है तो जो उसमें कॉस्ट इंक्लूड होता है, चाहे वो रॉ मटेरियल का कॉस्ट हो, चाहे वो एक्स्ट्रा एसेसरीज जो हम यूज़ करते हैं या एक्सपेंसेस हम कह सकते हैं, उनका जो कॉस्ट होता है वो कम हो जाता है। क्योंकि जब फाइनल गुड या अंतिम उत्पाद निर्मित होकर के बाहर आता है और वह विक्रय, उसका विक्रय होता है, तो जो उससे होने वाले लाभ हैं अगर उनसे कंपेयर किया जाए तो कॉस्ट में हमेशा कमी आ जाती है जो कि उसके निर्माण के समय लगी होती है। तो इससे स्पष्ट होता है कि जब बृहत पैमाने में या बड़ी मात्रा में उत्पादन होता है तो उससे क्या होता है कि आंतरिक तथा बाह्य बचतें प्राप्त होती है, मतलब इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरह के एक्सपेंसेस या खर्चों में कमी आती है। अगले गुण की ओर चलते हैं और देखते हैं अगला गुण क्या है, जनता का विश्वास। जनता का विश्वास कैसे बना रहेगा? सबसे बड़ी बात यहाँ पे क्या होता है कि जनता सबसे पहले क्या करती है, अपनी पूंजी को विनियोग करती है। अब उनको एक कंपनी के बारे में ये जानकारी है कि जितनी अपनी पूंजी को वो विनियोग करेंगे वो कंपनी के होने वाले लाभ और हानि के उतने ही अंश के लिए जिम्मेदार होंगे। साथ ही साथ उनको ये भी पता है कि जो कंपनी है, अगर वो कंपनी अपने अंशों को बेचकर नगद रुपया प्राप्त करना चाहते हैं, मतलब क्या है, उनका अंशों का हस्तांतरण करना चाहते हैं, तो वो इजीली हो सकता है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं होगी। ये दूसरा कारण हुआ जिनके कारण जनता का विश्वास होता है। तीसरा कारण क्या हो सकता है कि जो कंपनी होती है, कंपनी के जो खातों का अंकेक्षण होता है वो शासन के द्वारा या सरकार के द्वारा किया जाता है और समय समय पर उनको ये जो रिपोर्ट है या अपने जो खाते की लाभ हानि का जो विवरण है उनको प्रकाशित करना होता है। मतलब यहाँ कहीं भी गोपनीयता की बात नहीं आई। अगर कंपनी को लाभ हो रहा है या हानि हो रही है, दोनों ही स्थिति में सारे जो अकाउंट के बुक्स हैं वो क्या होते हैं, प्रकाशित होते हैं। तब जब सारी चीज़ें इतनी स्पष्ट होती हैं तो अपने आप क्या जाता है, जनता का विश्वास जो है उस कंपनी पर बन जाता है और कंपनी संगठन का एक गुण के रूप में ये सामने आता है। अगला गुण देखते हैं। अगला गुण कहता है कि जोखिम का विभाजन। कैसे हुआ जोखिम का विभाजन? जैसे कि हमने सोल प्रोपराइटरशिप में या एकल स्वामित्व में देखा कि एक व्यक्ति पर ही सारी जिम्मेदारी है, वो स्वामी भी है, वो अंशधारी भी है, उसके पर असीमित दायित्व भी है, ऋण को चुकाने की जिम्मेदारी भी उसकी है, अगर लाभ होता है तो भी उसकी जिम्मेदारी और हानि होती है तो भी उसकी जिम्मेदारी। तो इस स्थिति में अगर हानि होगी तो अकेले किसको वहन करनी पड़ेगी? उस एकल व्यक्ति को। तब इस समस्या से बचने के लिए क्या हुआ कि हमने जैसे जाना कि इस समस्या से बचने के लिए संगठन का निर्माण हुआ। अब संगठन में भी बहुत सारी समस्याएँ, क्योंकि व्यवसाय बढ़ गया तो जो समस्याएँ सामने आई मैंने आपको बताया कि पूंजी की समस्या सामने आई, प्रबंधन की समस्या सामने आई और ऐसी बहुत सी समस्याएँ सामने आई या हानियाँ सामने आई जिसके निवारण के लिए कंपनियों की स्थापना की गई। अब जब कंपनियों की स्थापना हुई तो हमने वहाँ जाना कि जो कंपनी होती है वहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे शेयर होल्डर्स या अंशधारी पाए जाते हैं। तब जोखिम, कभी भी अगर हानि होती कंपनी को तो जोखिम केवल स्वामी को वहन नहीं करना पड़ता। उसके अलावा वो जोखिम क्या होता है, जो इतने सारे अंशधारी है वो थोड़ा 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 सब में विभाजित हो जाता है, जिससे क्या होता है, लॉस तो हुआ है लेकिन किसी को भी इतना लॉस नहीं हुआ कि उसकी जो निजी संपत्तियाँ हैं उस लॉस को पूरा करने में इन्वॉल्व हो जाए, है ना। तो इससे क्या होता है, जोखिम जो एक बड़ा जोखिम है, क्योंकि कंपनी बड़ी है तो अपने आप जोखिम भी बड़ा होगा, जो जोखिम है वो अपने आप इतने सारे लोगों में विभाजित हो जाता है। अगला बिंदु देखते हैं जो कंपनी संगठन का गुण है और ये अंतिम बिंदु है उनके गुणों का। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये बिंदु है प्रजातंत्री स्वामित्व। जैसे कि आपने अभी तक जाना कि जो कंपनी होती है वहाँ पे कौन-कौन सी चीज़ें आपने जानी कि यहाँ पे जो अंशधारी हैं वो अपने अंशों का हस्तांतरण कर सकते हैं, यहाँ पे लोग खुद से आकर उन अंशों को क्रय विक्रय कर सकते हैं, अंशधारी बन सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो कंपनियों के अकाउंट्स होते हैं, है ना, वो कहाँ होते हैं, रजिस्ट्रार के पास रखे जाते हैं, रिपोर्ट रजिस्ट्रार के पास भेजी जाती है। साथ ही साथ ये जो रिपोर्ट्स हैं लाभ हानि के जो विवरण में जिनकी बात कर रही हूँ, ये जो विवरण है ये प्रकाशित किए जाते हैं, मतलब कुल मिलाकर गोपनीयता की बात नहीं रहती। और जो कंपनी होती है एक प्रजातांत्रिक स्वामित्व पर आधारित होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्वामी केवल एक नहीं होता, जो अंशधारी उस कंपनी में इन्वॉल्व होते हैं वो भी उसके स्वामी ही कहे जाएँगे। जो इसका जो लास्ट गुण है वो स्पष्ट होता है कि एक कंपनी जो है वो प्रजातंत्रीय स्वामित्व पर बेस्ड होती है। हमने जो है कंपनी संगठन के गुणों को देखा है। आइए अब हम इनके दोषों को देखते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कंपनी संगठन के दोष क्या-क्या हैं। जो पहला दोष आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है स्थापना में कठिनाइयाँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि किसी भी कंपनी की स्थापना जो होती है विधान द्वारा अधिनियम के अंतर्गत की जाती है। अब जब कोई भी चीज़ सरकार के नियमों से बन रही है तो सोचिए आप उसमें कितने सारे रूल्स रेगुलेशंस होंगे, कितने सारे नॉर्म्स होंगे, कितना सारा डॉक्यूमेंटेशन वर्क होगा, कितने सारे मैनुअल वर्क होंगे, कितने अधिकारियों से होकर उसको जाना पड़ेगा। मतलब किसी भी कंपनी की अगर स्थापना की बात करें तो वो एक लेंदी प्रोसेस हो जाएगा, टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाएगा और साथ ही साथ एक क्रिटिकल प्रोसेस हो जाएगा अगर हम जाने तो। तो हम कह सकते हैं कि चूँकि ये बहुत ही ज़्यादा वैधानिक होता है, एक अधिनियम के अंतर्गत इनका निर्माण होता है, बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को इसको फॉलो करना पड़ता है इसके निर्माण के लिए, तो इसकी स्थापना में कठिनाइयाँ उत्पन्न होती हैं। दूसरा दोष जो कहता है कि प्रवर्तकों द्वारा छल कपट। अब जो कि हम बेस कह सकते हैं, है ना, या हम कह सकते हैं कि नींव। अब नींव कौन हुआ? जिन लोगों ने उस कंपनी की शुरुआत की, तो उसे हम प्रवर्तक भी कह सकते हैं। तो जो ये नींव होते हैं, चूँकि इन्होंने कंपनी की स्थापना की है, तो एक ह्यूमन साइकोलॉजी है कि व्यक्ति अपना लाभ या अपने को किस तरीके से फ़ायदा हो ये पहले सोचेगा। तो कंपनी के केस में भी वही है कि जो प्रवर्तक होते हैं वो ये चाहते हैं कि चूँकि कंपनी के निर्माणकर्ता हम हैं, मतलब जो व्यक्ति है इंडिविजुअल, जिन व्यक्तियों ने मिलकर उस कंपनी को स्टार्ट किया है, जो नींव है उस कंपनी के, वो ये चाहते हैं कि हम क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लाभ कमाएँ। अब स्वयं को लाभ कमाने की चेष्टा में वो क्या करते हैं, अलग-अलग के तरह के छल कपट करते हैं, जिससे क्या होता है, जो हमने एक गुण जाना था कि ये प्रजातंत्री स्वामित्व आती है इसमें, ये तो है, लेकिन क्या होता है कि जब स्वयं एक व्यक्ति अपने लाभ की ओर ज़्यादा जो है अपने गोल मान लेता है, अपना ऑब्जेक्टिव मान लेता है, अपना उद्देश्य मान लेता है, तो वो संगठन के उद्देश्य को अपना उद्देश्य न मानकर अपने लाभ को अपना उद्देश्य मानने लगता है। इस स्थिति में क्या होता है कि कंपनी को हानि होने लगती है, साथ ही साथ कंपनी का जो वर्किंग एनवायरनमेंट है या कार्यस्थल है, वहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो ख़राब होने लगता है, क्योंकि बाकी लोगों को क्या लगता है कि ये लोग तो केवल अपने लाभ की बात कर रहे हैं, हमारे लाभ की बात ही नहीं कर रहे हैं। तो इतना वर्क, इतना कार्य जो हम दे रहे हैं कंपनी को आगे बढ़ाने में, हमारा कार्य कहीं स्पष्ट नहीं हो रहा। तो ये भी एक प्रकार का दोष जो कंपनी का है वो सामने आता है। अगला दोष देखते हैं कि अगला दोष क्या है। अगला दोष है कि गोपनीयता का अभाव। जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंपनी के जो खाते होते हैं उनका ऑडिट होना यानी अंकेक्षण करना अनिवार्य है, और उससे जो रिपोर्ट जनरेट होती है उसको रजिस्ट्रार के ऑफिस में भेजा जाता है। अब क्या हुआ, अब समय-समय पर ये ऑडिट्स होते हैं, उनसे जनरेटेड रिपोर्ट्स होती है, उनको रजिस्ट्रार ऑफिस में भेजा जाता है। साथ ही साथ जो कंपनी की वित्तीय स्थिति है और उसका कंपनी के जो विवरण है, अकाउंट बुक्स हम कह सकते हैं, जिसमें उसका लाभ हानि सारा कुछ मेंशन रहता है, उसको उन्हें समय समय पर प्रकाशित करना अनिवार्य है, क्योंकि कंपनी जो है जो है विधान के द्वारा अधिनियम के अंतर्गत बनी हुई है। तो इस स्थिति में क्या होता है, यहाँ पर गोपनीय का अभाव होता है, मतलब कुछ भी चीज़ें छुपी नहीं है, सब कुछ जनता के सम्मुख है। तो ये एक रीज़न होता है या ये एक कारण होता है जिससे हम गोपनीयता के अभाव के दोष को समझ सकते हैं। अगला अगर हम दोष देखें तो अगला दोष है अल्पतांत्रिक प्रबंध। इसमें क्या होता है कि अब चूंकि प्रबंध जो है एक लिमिटेड लोगों के हाथों में आ गया है, है ना, तो वो क्या चाहते हैं कि अपने जो पावर्स हैं या अपनी शक्ति है उनका दुरुपयोग करने लगते हैं और अपने शक्ति का दुरुपयोग करके वो क्या चाहते हैं, हमेशा प्रबंध में बना रहना चाहते हैं और उनसे होने वाले कंपनी के लाभों को अर्जित करना चाहते हैं। और इससे क्या होता है, दूसरे लोगों को ऐसा लगता है कि नहीं, हमें वो लाभ नहीं मिल पा रहे हैं जो बाकी लोगों को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं अल्पतांत्रिक प्रबंध सामने आता है, क्योंकि जो मैनेजमेंट होता है वो अपने आप को होल सोल मानने लगता है और वो अपने पावर्स का मिसयूज़ करने लग जाता है, है ना। अगला दोष कहता है निर्णय में विलंब। जैसे कि हमने जाना कि जब सोल प्रोपराइटरशिप की बात की, यानी एकल स्वामित्व की जब हमने बात की, तो वहाँ पे एक व्यक्ति था, तो वहाँ पर जो है निर्णय लेने में उतना विलंब नहीं होता था। जब लेकिन व्यवसाय बढ़ा, तब वहाँ पे जब कंपनी का निर्माण हुआ, अब कंपनी में क्या हुआ, इतने सारे लोग हुए तो कैसे निर्णय लिया जाएगा। तो कंपनी में जब भी कोई निर्णय लिया जाता है तो उसके लिए एक मीटिंग शेड्यूल की जाती है, है ना। अब उस मीटिंग में जितने भी अंशधारी हैं, उनके स्वामी हैं, सारे लोग क्या आते हैं, एक सम्मेलन करते हैं या मीटिंग करते हैं। अब मीटिंग होने के बाद ही वो निर्णय लिए जाते हैं। लेकिन कुछ कुछ एजेंडा ऐसे होते हैं जब इतने लोग एक साथ मिलकर किसी भी टॉपिक पर या एजेंडे पर डिस्कशन कर रहे हैं, तो कई बार किसी एजेंडे पर सारों की सहमति होना मुश्किल हो जाती है एज ए ह्यूमन बिहेवियर, कि सब लोगों को एक ही बात नहीं सही लगती। तो इस स्थिति में क्या होता है कि यहाँ पर जो निर्णय है उसमें विलंब हो जाता है। अगला जो दोष है हम उसको देखते हैं। अगला दोष कहता है हित संघर्ष। अब एक जो कंपनी है वो कितने भागों में बटी है, प्रबंध अलग है, स्वामित्व अलग है, श्रम अलग है, कर्मचारी वर्ग अलग है, मतलब सब अलग-अलग है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, सबका हित संघर्ष चालू हो जाता है।
जो अंशधारी हैं उनको अंशों पर लाभ चाहिए, स्वामियों को अपना लाभ चाहिए, जो प्रबंध है साथ ही साथ श्रम और कर्मचारी वर्ग है उनको अपनी वेतन में बोनस साथ ही इंक्रीमेंट चाहिए। मतलब जितने लोग हैं वो अपने अपने हितों के लिए संघर्ष करने लगते हैं, वो अपने अपने हितों को चाहने लगते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में वो हित को कमा सकें। तो यहाँ पर जो है कंपनी का हित संघर्ष प्रारंभ हो जाता है। फिर बात आती है अगले दोष की जो कहता है कि एकाधिकार प्रवृत्ति। अब कंपनी में क्या हो जाता है कि एकाधिकार की प्रवृत्ति का भी जन्म हो जाता है। कैसे? अब यहाँ पे जो मैनेजमेंट है वो अपने आप को होलसेल समझने लग जाती है। वो क्या समझने लग जाती है, अब पूरी कंपनी पे हमारा कमांड है और वो अपनी शक्तियों का मिसयूज़ करने लगते हैं। तो यहाँ पर जो एकाधिकार की प्रवृत्ति है उनका भी जन्म हो जाता है। अंतिम दोष देखते हैं। अंतिम दोष कहता है अत्यधिक सरकारी नियंत्रण। जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंपनी का निर्माण विधान द्वारा अधिनियम के अंतर्गत होता है, तो जो कंपनी होती है उनको समय-समय पर वैधानिक नियमों का, विभिन्न वैधानिक नियमों का पालन करना पड़ता है। इसके अंतर्गत उनको क्या करना पड़ता है, समय-समय पर विभिन्न सूचनाएँ जो हैं वो सरकार को भेजनी पड़ती हैं, अनिवार्यतः अंकेक्षण करवाना पड़ता है यानी ऑडिट्स करवाने पड़ते हैं, साथ ही साथ जो वार्षिक लेख होते हैं उनको प्रकाशित करना पड़ता है। तो इन सभी चीज़ों से क्या होता है, इन जो एक कंपनी है वो सरकारी बंधक बनकर जाती है और कंपनी जो है इस कारण से उनके विकास में एक प्रकार की रुकावट उत्पन्न होती है। तो बच्चों इस तरीके से हम कह सकते हैं कि अत्यधिक सरकारी नियंत्रण भी एक प्रमुख दोष है कंपनी संगठन का। तो बच्चों इस तरीके से हमने कंपनी संगठन के गुणों को जाना और साथ ही साथ उनके दोषों को जाना। आइए अब हम देखते हैं कंपनी के प्रकार। दो प्रकार आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहला है निजी कंपनी और दूसरी है सरकारी कंपनी। आइए हम इन दोनों के बारे में डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं कि निजी कंपनी क्या होती है और सरकारी कंपनियां क्या होती हैं। आइए देखते हैं निजी कंपनी क्या है। निजी कंपनी जैसे कि आप प्राइवेट कंपनीज अच्छे तरीके से जानते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि उनकी स्थापना कैसे हुई। जो निजी कंपनियां हैं उनकी स्थापना कंपनी अधिनियम 2013 की धारा दो अड़सठ के अनुसार निजी कंपनी की एक ऐसी कंपनी से है जो, जो निम्न नियमों के द्वारा बनी हुई है। अगर हम वो नियमों को देखें तो वो कुछ नियम इस प्रकार हैं। पहला नियम कहता है कि अपने सदस्यों के अंश हस्तांतरण के अधिकार पर प्रतिबंध लगाती है। मतलब निजी कंपनियां जो हैं वो अपने अंशों के हस्तांतरण पर प्रतिबंध लगाती है, मतलब अपने अंशधारियों को ये अधिकार नहीं देती कि वो अपने अंशों को हस्तांतरित कर सके। अगर उनको ये करना है तो उनको क्या करना पड़ेगा, जो अगले अंश अधिकारी हैं या अंशधारी हैं उनसे सबसे परमिशन लेनी पड़ेगी।
दूसरा जो नियम कहता है वो कहता है अपने सदस्यों की संख्या को कम से कम दो और अधिकतम 200 तक सीमित रखती है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि यहाँ पे जो सदस्यों की संख्या है वो कम से कम दो है और ज़्यादा से ज़्यादा 200 होती है, या जो होती है कि जितने अंश दिए गए हैं, बेचे गए हैं, उस पर डिपेंड करती है। तो यहाँ पे उसको 200 पर लिमिट कर दी जाती है, क्योंकि जो सदस्यों की संख्या है अगर ज़रूरत से ज़्यादा कम भी होगी तो भी समस्या उत्पन्न होगी कंपनी के निर्माण में, और ज़रूरत से ज़्यादा भी होगी तो कंपनी के निर्माण में समस्या उत्पन्न होती है। तो यहाँ पे जो सदस्यों की संख्या है वो दो से 200 तक सीमित कर दी गई, मतलब कम से कम दो और ज़्यादा से ज़्यादा 200। अगर हम सदस्यों की संख्या की गणना करें तो उसमें भी दो बिंदु आते हैं कि ऐसे व्यक्ति जो कंपनी के वर्तमान कर्मचारी होने के साथ साथ कंपनी के सदस्य भी हों। तो पहला जो बिंदु कहता है वो ये कहता है कि कंपनी के जो सदस्य हैं या कंपनी में कार्य करने वाले जो कर्मचारी हैं वो भी कंपनी के सदस्य बन सकते हैं अगर वो उनके शेयर्स को खरीद लें। और ऐसे सदस्य या ऐसे व्यक्ति जो अब कंपनी के कर्मचारी नहीं हैं लेकिन उसके बाद भी जो है वो कंपनी के शेयर्स रखते हैं, वो कंपनी के सदस्य कहला सकते हैं, जो कि दूसरे बिंदु में लिखा है। वो कहता है कि ऐसे व्यक्ति जो कि पहले कंपनी के कर्मचारी होते हुए कंपनी के सदस्य भी थे, अब कर्मचारी न होते हुए भी कंपनी के सदस्य हैं। तो ये दूसरे बिंदु के दो बिंदु हमने विभाजित करके समझे कि अपने सदस्यों की संख्या को कम से कम जो कंपनी है वो दो और अधिक से अधिक या 200 तक सीमित रखती है, और उनके सदस्य किस प्रकार के हो सकते हैं हमने ये भी जाना। जो तीसरा हम बिंदु देखते हैं, जो तीसरे नियम का पालन करना पड़ता है वो है कि अपने अंशों या ऋण पत्रों में विनियोग के लिए जनता को आमंत्रित करने पर प्रतिबंध लगाती है निजी कंपनी। और उसी तरह अपने जन विक्षेप यानी पब्लिक डिपॉजिट्स में विनियोग करने के लिए भी जनता को आमंत्रित करने पर प्रतिबंध लगाती है। और सबसे बड़ी बात, जो चुंगता अंश पूंजी यानी पेड अप कैपिटल होता है उसकी राशि न्यूनतम एक लाख रुपए होती है। मतलब किसी भी प्राइवेट कंपनी में कोई भी व्यक्ति जो है वो निजी कंपनी का सदस्य बन सकता है। कैसे? उसकी जो पेड अप कैपिटल है वो कम से कम क्या होनी चाहिए, वन लाख रुपीज़ या एक लाख रुपए होना चाहिए। तो बच्चों जो ये पांच नियम दिए गए हैं जो आपने देखे, इन पांचों नियमों का पालन करते हुए एक प्राइवेट कंपनी का निर्माण होता है। अगर इनमें से कोई भी एक नियम को स्किप कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए, तो इस स्थिति में वो जो प्राइवेट कंपनी है वो ऑथराइज नहीं मानी जाएगी या उसका निर्माण नहीं हो सकता।
और एक बात, जब भी आप प्राइवेट कंपनी में देखें तो प्राइवेट और सरकारी कंपनी को आप किस तरीके से अलग-अलग समझ सकते हैं। जब भी आप प्राइवेट कंपनी में देखें तो उस कंपनी के नाम के बाद P V T dot L T D private limited जोड़ा जाता है और सरकारी कंपनी में एल टी डी जुड़ा हो सकता है, है ना। तो जब भी आप प्राइवेट कंपनी को देखें तो उसके नाम के बाद जो है प्राइवेट लिमिटेड जुड़ा होता है। आइए हम उसको कुछ उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ये कुछ प्राइवेट कंपनियों के नाम से हैं और प्रत्येक कंपनी के नाम के बाद आप देख रहे होंगे कि वहाँ पर P V T dot L T D लिखा हुआ है। इन कंपनी के नामों को जानने के बाद आइए हम देखते हैं कि निजी कंपनियों से होने वाले लाभ कौन से हैं।